तो क्या हाल है मेरे भाइयों का? सब बढ़िया है ना? आज मेरे साथ हार्दिक है। कम्युनिटी टैब पे हमने एक पोस्ट डाला था क्यू एन ए का, जहाँ पे आपके काफ़ी सारे सवाल आए और ऑब्वियसली सारे सवाल मैं पिक नहीं कर सकता, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। स्टिल कुछ सवाल है जो हमें काफ़ी इंटरेस्टिंग लगे हैं, तो एक एक करके हार्दिक वो पूछेगा मेरे से और एक एक करके मैं जवाब देता हूँ और हम अपना ओपिनियन आपसे शेयर करेंगे। अगर भाई का कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर दिया करो और वीडियो को लाइक कर देना यार। 5000 लाइक्स का टारगेट दे रहा हूँ। अगर ये वीडियो पसंद आएगी तो ट्राई करूंगा महीने में दो क्यू एन ए हम कर लिया करेंगे। और मुझे फीडबैक भी मिला आपका काफ़ी कि आप वेट कर रहे हो लाइव स्ट्रीम का, लाइव स्ट्रीम में भी आप क्वेश्चंस पूछना चाहते हो, तो मैं ट्राई करूंगा मंथ में एक बार लाइव स्ट्रीम भी कर लिया करेंगे।
तो सबसे पहला सवाल है राहुल भाई का।
ओके,
इन्होंने पूछा है कि बेटर स्मार्टफोन कौन सा है, Redmi Note 10, Note 10 Prime, Poco M3। Priority इनकी डिस्प्ले और परफॉर्मेंस है।
डिस्प्ले और परफॉर्मेंस है तो Redmi Note 10 को अब इग्नोर कर दो। Redmi Note 10 मैं आपको रेकमेंड कर देता, जब वो लॉन्च हुआ था तो बारह हज़ार रुपये का था, अब Xiaomi ने लॉकडाउन के बाद से प्राइस बढ़ा दिया।
हाँ, फोर्टीन थाउजेंड का कर दिया अब वो।
हाँ, और वो भी four G B RAM, sixty four G B storage, जबकि नॉर्मली ब्रांड्स पंद्रह हज़ार में ज़्यादा रैम दे देते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो हम आपको रिकमेंड करेंगे कि एक हज़ार रुपये स्ट्रेच करके पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर आप अमेजोन से Redmi Note 10s purchase कर सकते हो। Redmi Note 10s में आपको प्रोसेसर बेटर मिल जाएगा, MediaTek Helio G95, और जैसे कि इन्होंने बताया कि परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए, हाँ डिस्प्ले उसमें एमोलेड है, तो आपके दोनों पर्पस सॉल्व हो जाएंगे और बैटरी बैकअप भी डिसेंट है, तो आप हज़ार रुपये बढ़ा के वो ले लेना।
परफॉर्मेंस और डिस्प्ले। हाँ। हम्म अब अगला सवाल पूछा है नरेन चुटके भाई ने कि Best Camera फ़ोन कौन सा है पंद्रह हज़ार की ही रेंज में, सुपर एमोलेड डिस्प्ले हो जिसमें, और अपकमिंग फ़ोन्स अगर कोई आ रही है तो वेट भी कर सकते हैं वो।
नरेन भाई, अपकमिंग फ़ोन्स पंद्रह हज़ार रुपये के अंडर आपकी प्रायोरिटीज़ के अकॉर्डिंग एज सच ज़्यादा वेट करने का फ़ायदा नहीं है। मैं आपको कहूँगा कि आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखना अगर आपको अच्छा कैमरा चाहिए, because video quality तो आपको पंद्रह हज़ार रुपये के कम के फ़ोन्स में ज़्यादा अच्छी नहीं मिलेगी। डिसेंट पिक्चर्स क्लिक करने के लिए आप सैमसंग एम थर्टी टू परचेज कर सकते हो, जिसमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, तो डिस्प्ले अच्छी है, और मीडियाटेक हीलियो जी एटी एक डिसेंट सा प्रोसेसर है, और आपको फ्रंट कैमरा और रेयर कैमरा ऐसा मिल जाएगा जो डे लाइट में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा, डायनामिक रेंज वगैरह बढ़िया कैप्चर कर लेगा। ऑब्वियसली बात है चौदह पंद्रह हज़ार रुपये का फ़ोन है तो लो लाइट में इमेज क्वालिटी आप ज़्यादा अच्छी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन ओवरऑल ये डिसेंट फ़ोन है। अगर आपको सैमसंग का फ़ोन ना लेना हो तो आप मोटो जी फोर्टी भी कंसिडर कर सकते हो, बट वो मैं आपको इसलिए रिकमेंड नहीं कर रहा because आपको डिस्प्ले भी अच्छी चाहिए।
हम्म डिस्प्ले इनको सुपर एमोलेड चाहिए।
हाँ, तो फिर आप मोटो जी फोर्टी को इग्नोर कर दो, उसमें I P S है। सैमसंग एम थर्टी टू को आप कंसिडर कर सकते हो।
अब अगला सवाल पूछा है ओवैस भाई ने कि यूआई किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में कितना इंपॉर्टेंट होता है, अगर न्यू सेलफोन परचेस करना हो तो यूआई को माइंड में रखना चाहिए या फिर सिर्फ प्रोसेसर और स्टोरेज पे ही ध्यान देना चाहिए?
ओके, स्टोरेज पे आप ध्यान दे सकते हो because किसी को कितनी स्टोरेज चाहिए होती है वो तो पर्सनल प्रेफरेंस के ऊपर डिपेंड करता है, तो स्टोरेज के ऊपर ध्यान देना चाहिए, बट प्रोसेसर के ऊपर ही ध्यान में रख के आप फ़ोन परचेज मत किया करो। ये बात मैं काफ़ी टाइम से बोलता आ रहा हूँ। कोई ब्रांड्स आपको पच्चीस हज़ार में भी डायमेंसिटी ट्वेल्व हंड्रेड चिपसेट दे देते हैं, तो कुछ ब्रांड्स हैं जो सेम प्रोसेसर दे रहे हैं लेकिन प्राइस चार्ज कर रहे हैं थर्टी थाउजेंड रुपीज़।
हम्म।
ऐसे में क्या होता है कि एक अच्छा यूज़र इंटरफेस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है एक बैलेंस परफॉर्मेंस के लिए। इसी वजह से मैं हमेशा से Samsung S twenty F E five G को बहुत ज़्यादा रिकमेंड करता आया हूँ, जबकि वो चालीस हज़ार रुपये का फ़ोन है। चालीस हज़ार रुपये के अंडर आपको नॉर्मली स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट भी मिल जाता है, लेकिन एक अच्छा सैमसंग का वन you आई और स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव मिलता है, इसीलिए वो फ़ोन मैं सबको रिकमेंड करता था और लोग वो फ़ोन परचेज करके खुश भी हैं। तो ज़रूर ध्यान में रखा करो कि एक अच्छा यूज़र इंटरफेस हो, जैसे मोटोरोला के फ़ोन्स हो गए, एसस के फ़ोन्स हो गए, या फिर सैमसंग के जो फ़ोन्स होते हैं, इनका यूज़र इंटरफेस बहुत अच्छा होता है। अगर आपको प्रोसेसर बिल्कुल अ, अगर कंपटीशन में कोई बेटर प्रोसेसर भी दे रहा है, जैसे रियलमी और शाओमी हो गया, लेकिन उनका यूज़र इंटरफेस इतना अच्छा नहीं होता, अपडेट्स इतने स्टेबल नहीं होते, फ्यूचर में अपडेट्स के बाद पता ही है क्या हाल होता है फ़ोन्स का, हम लोग टेस्ट करते हैं तो कभी बैटरी बैकअप बेकार हो जाता है।
हम्म। हाँ बिल्कुल।
तो एटलीस्ट आपको कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस मिलती रहेगी एक डिसेंट प्रोसेसर के साथ। उस चीज़ को ध्यान में रख के ही फ़ोन परचेज किया करो। तो हाँ, यूज़र इंटरफेस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
अब अगला सवाल है कि कैमरा और डिस्प्ले के मामले में OnePlus Nord 2 five G, Motorola Edge twenty five G या फिर I Q seven, कौन सा लेना चाहिए?
अ, देखो OnePlus Nord 2 का कैमरा मैं टेस्ट ऑलरेडी कर चुका हूँ, मैं बता चुका हूँ कि फ्रंट कैमरा उस फ़ोन का अच्छा परफॉर्म बिल्कुल भी नहीं करता, काफ़ी मतलब इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। लेकिन रेयर कैमरा लो लाइट में बहुत अच्छा परफॉर्म करता है OnePlus Nord 2 का, और रेयर कैमरा में you know day light में थोड़ा सा एवरेज परफॉर्म करता है, बट लो लाइट में काफ़ी बढ़िया परफॉर्म करता है। तो ऑब्वियसली बात है, सेल्फीज भी सबको कैप्चर करनी होती है।
हम्म। बिल्कुल।
आईक्यू सेवन का भी कैमरा काफ़ी एवरेज है, हमने टेस्ट किया था।
एवरेज है काफ़ी, हाँ।
एंड जहाँ तक रही बात मोटो एज ट्वेंटी फाइव जी की, तो थोड़ा सा आप वेट करो, दो फ़ोन्स की वेट करो। मोटो एज ट्वेंटी फाइव जी का कैमरा हम फिलहाल टेस्ट कर रहे हैं, और एक फ़ोन और लॉन्च हो चुका है सैमसंग का, जो है Samsung A fifty two S, जो कैशबैक के बाद थर्टी टू थाउजेंड के अराउंड है जिसका प्राइस।
हम्म।
तो आप उसका भी वेट करो, तो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड उसका भी कैमरा मैं एक्सपेक्ट करूँ कि अच्छा परफॉर्म करेगा। और मैं ट्राई करूँगा कि कैमरा कंपैरिजन वीडियो भी अपलोड कर सकूँ मोटो एज ट्वेंटी फाइव जी और सैमसंग ए फिफ्टी टू एस की, तो थोड़ा सा आप उसका वेट कर लो।
ठीक है, तो मंजीत ने पूछा है कि थोड़ा बजट कम कर देते हैं, तेईस हज़ार में बेस्ट स्मार्टफोन कौन सा रहेगा, गेमिंग करनी है इन्हें और कैमरा भी अच्छा चाहिए।
तेईस हज़ार रुपये के अराउंड गेमिंग करनी है और कैमरा भी अच्छा चाहिए।
हाँ, कैमरा भी अच्छा चाहिए।
आ, ऐसा तो कोई फ़ोन एज सच नहीं है यार इस प्राइस सेगमेंट में जिसमें आपको गेमिंग परफॉर्मेंस भी अच्छी मिल जाए आ, और कैमरा भी अच्छा मिल जाए। तो आप सेल का वेट करो, फ्लिपकार्ट की अपकमिंग सेल में आपको Realme X seven Max five G जिसमें डायमेंसिटी ट्वेल्व हंड्रेड चिपसेट है, वो कैशबैक और बैंक ऑफर्स के बाद ईजिली तेईस हज़ार पाँच सौ या चौबीस हज़ार रुपये का मिलता है।
हम्म
तो ऑब्वियस ही बात है वो गेमिंग के लिए एक बहुत बढ़िया चिपसेट है, एमोलेड डिस्प्ले है और कैमरा जो है वो रियलमी के फ़ोन्स के काफ़ी एवरेज होते हैं, तो कैमरा आप अच्छा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, बट एटलीस्ट आपके दो पर्पज़ सॉल्व हो जाएंगे।
हम्म वो ठीक रहेगा। हम्म।
अगर आपको कैमरा भी अच्छा चाहिए, गेमिंग भी अच्छी चाहिए, तो वो उसके लिए आपको थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ से ऊपर स्पेंड करना पड़ेगा, तभी कोई अच्छा ऑप्शन मिलेगा।
अब हॉर्स बाबा ने ही पूछा है, जैसे हाँ अब यही नाम रखा हुआ है इन्होंने।
हॉर्स बाबा <laughs> ओके
अब हॉर्स बाबा ने पूछा है कि नॉर्ड टू या रेनो सिक्स में से कौन सा सही रहेगा?
यार ओवरऑल तो OnePlus Nord 2 एक बेटर फ़ोन है। Oppo Reno 6 एक ऐसा फ़ोन है जिसको एक बार आपने देख लिया या ऑफलाइन में स्टोर्स पे अवेलेबल है, आपको उसका डिज़ाइन ज़रूर पसंद आएगा, बहुत प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी है, लेकिन ओवरऑल सब कुछ ध्यान में रखते हुए OnePlus Nord 2 ही एक बेटर ऑप्शन है।
Because no doubt Nord two का भी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है तो हम्म
हाँ, Nord 2 की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, वो साइड का फ्रेम बस प्लास्टिक का है, उसमें मेटल मिल जाता है।
फ्रेम प्लास्टिक का है। हम्म हम्म
और आप चाहे तो अगर इतना मतलब बजट आपका है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि यार देखो ऑक्सीजन ओएस पे अब वो वाली बात तो रही नहीं, कलर ओएस ने पूरी अपनी काम कर चुका है और एक अच्छा यूज़र इंटरफेस मिलना चाहिए।
हम्म
अगर आप थर्टी थाउजेंड के अराउंड स्पेंड करने का सोच रहे हो तो आप क्यों ना सैमसंग ए फिफ्टी टू एस में टेस्ट कर रहा हूँ फिलहाल, तो उसका भी थोड़ा वेट कर लो, वो भी स्नैपड्रैगन मतलब बढ़िया प्रोसेसर के साथ आपको सब कुछ उसमें मिल जाएगा, वन you आई अच्छा है, तो थोड़ा सा वेट कर लो एक बार, तो जो तीनों में से अच्छा लगे वो ले लेना।
हम्म। अगला सवाल है हर्षराज राठी की तरफ से, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इनका बजट है थर्टी फाइव से फोर्टी थाउजेंड।
ठीक है।
इनको अपने फादर को गिफ्ट करना है एक फाइव जी फ़ोन, और जो कॉम्पैक्ट होना चाहिए, इनकी मेन प्रायोरिटी है कि कॉम्पैक्ट होना चाहिए, ना इन्हें ज़्यादा गेमिंग करनी है, हाई क्वालिटी में डिस्प्ले चाहिए और स्पीकर अच्छे चाहिए, कैमरा अच्छा चाहिए फ़ोटोज़ के लिए, वीडियो के लिए बहुत कम यूजेज है।
अच्छा। अच्छा। हाँ। ओके।
और बर्थडे इनके डैड का है ट्वेंटी नाइन्थ सितंबर को, तो ये वेट भी कर सकते हैं अभी,
ओके। तो अगर वेट कर सकते हो तो आपको तो सबसे ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत है, because Asus बहुत जल्द Asus 8Z को लॉन्च कर सकता है इंडिया में। एंड uh, मैं प्राइस उसका मुझे भी नहीं पता कि क्या होगा, बट अगर आपका थर्टी फाइव से फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का बजट है तो थोड़ा सा या तो बजट बढ़ाना पड़ेगा या हो सकता है आपको इससे कम प्राइस में मिल जाए। और वो फ़ोन काफ़ी कॉम्पैक्ट है, आप देख सकते हो बाहर वो फ़ोन ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है इंडिया के बाहर, तो आपको पता है कि उसकी स्क्रीन साइज़ जो है वो सिक्स इंचेस के अराउंड है, तो वो फ़ोन काफ़ी सही रहेगा, एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगी उसमें आपको एंड पूरा पर्पस वो सॉल्व कर देगा, कैमरा से लेके डिस्प्ले से लेके।
क्योंकि हाँ
और कॉम्पैक्ट फ़ोन्स,
बिल्कुल उस फ़ोन की यूएसपी यही है कि वो कॉम्पैक्ट फ़ोन है।
वो एक कॉम्पैक्ट फ़ोन है मतलब, तो वो बेस्ट ऑप्शन रहेगा आपके लिए।
हम्म।
थोड़ा वेट कर लो, एसस इंडिया में जब लॉन्च कर देगा तो मैं आपको बाकी अपडेट्स भी देता रहूँगा बाकी।
अब ऐसे ही नंजी भाई भलिया का सवाल है कि Asus 8Z India में कब तक आएगा और प्राइस और कैमरा कैसा होगा इसका?
तो ये <laughs> नाम सही पड़ रहा है ना, कमेंट्स में लोग बहुत मज़े लेंगे।
नहीं नहीं, यही नाम है,
अच्छा ठीक है, नंजी भाई, ओके नंजी भाई, हाँ
नंजी भाई भलिया। हाँ जी।
सवाल क्या था?
Asus 8Z India में कब तक आएगा, प्राइस और कैमरा कैसा होगा?
Camera तो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मैं आर ओ जी फाइव का भी अच्छा था तो मैं एक्सपेक्ट करूँ कि इसकी भी इमेज क्वालिटी अच्छी होगी because Asus हमेशा से ही अपने फ़ोन्स में इमेज पोस्ट प्रोसेसिंग पे ध्यान देता आया है। नो मैटर कौन सा सेंसर है मेगापिक्सल कितने हैं, उसको इग्नोर करते हैं। एंड कब आएगा तो बहुत जल्द, मतलब इंडिया में लॉन्च कभी भी वो फ़ोन हो सकता है, तो थोड़ा सा आप वेट कर लो, जैसे ही कुछ पता चलेगा मैं डेफिनेटली आपको वीडियो भी मिल जाएगी चैनल पे। और थोड़ा सा टाइम दो बस यार, सब कुछ अभी रिवील नहीं कर सकते।
हर्ष खंडेलवाल का अब सवाल है कि कौन सा बेटर रहेगा, आईफोन XR या आईफोन 11?
हर्ष भाई आईफोन XR तो अब रहने दो यार, बहुत पुराना हो गया। आईफोन 11 तो एटलीस्ट परचेज करो अगर एक।
अब ऐसे ही AKM ने पूछा है कि आईफोन 11 या आईफोन 12 मिनी
अच्छा, कुछ आगे प्रायोरिटीज भी,
कौन सा सही रहेगा, बैटरी किसकी बेस्ट है?
बैटरी किसकी बेस्ट है तो यार बैटरी कैपेसिटी में ज़रूर फ़र्क है। आईफोन 12 मिनी मैं यूज़ कर रहा हूँ, इसमें दो हज़ार दो सौ सत्ताईस एम एच के राउंड है इसकी बैटरी, और आईफोन 11 में तीन हज़ार एक सौ, तीन हज़ार एक सौ समथिंग है। तो बैटरी कैपेसिटी में फ़र्क है, बट रियल लाइफ यूजेज में दोनों का बैटरी बैकअप भी ऑलमोस्ट सेम है। बट मैं आपको ओवरऑल रिकमेंड करूंगा कि आईफोन 12 मिनी एक काफ़ी ज़्यादा बेटर फ़ोन है as compare to iPhone 11। IPhone 12 mini में आपको पता है प्रोसेसर बेटर मिल जाता है, ए फोर्टीन बायोनिक चिप है जो 5 नैनोमीटर आर्किटेक्चर के ऊपर बेस्ड है, तो ये बैटरी कम कंज्यूम करता है। ओलेड डिस्प्ले है, ये रीज़न भी है कि बैटरी ये कम कंज्यूम करता है इवन दो बैटरी कैपेसिटी कम है। लेकिन मेन एडवांटेज मिलता है जब आप फ़ोन को चार्ज करते हो। दोनों फ़ोन्स में आपको ऑब्वियसली फास्ट चार्जर तो अलग से परचेस करना पड़ेगा, लेकिन ए फोर्टीन बायोनिक चिप जैसे आईफोन 12 मिनी में है तो जो बैटरी हेल्थ होती है वो जल्दी आपकी कम नहीं होती है। वेयर एस आईफोन 11 में 2-3 महीने में जो बैटरी हेल्थ है वो 100% से ड्रॉप होके 84 या 85% पे भी आ जाती है। तो फिर आपको फ्यूचर में बैटरी बैकअप वो अच्छा नहीं देगा अगर आप फास्ट चार्जर यूज़ करोगे। और ऐसा इशू जिन जिन फोन्स में ए फोर्टीन बायोनिक चिप है उनमें दिक्कत नहीं आ रही है।
अब गुरबानी सांघा ने अगला सवाल पूछा है, अराउंड 45 के कैमरा इनकी priority as well as dual SIM, तो कौन सा फ़ोन आप रेकमेंड करोगे? Also you should do live so we can ask why super chat.
अ, बिल्कुल मैं मंथ में एक बार लाइव स्ट्रीम करने की पूरी कोशिश करूंगा और वन ऑन वन जो इंटरेक्शन होता है वो करने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा भी आता है मुझे भी। फोर्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड देखो, अगर आप अभी वेट नहीं कर सकते तो आप S twenty F E five G purchase कर सकते हो। आप गूगल प्ले स्टोर से या ऐप स्टोर से आईफोन में सैमसंग शॉप ऐप होती है वो इंस्टॉल कर लेना और वहाँ पे ऑफर्स आते रहते हैं। तो Samsung S twenty F E five G आपको अगर फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड मिल जाता है, जिसमें स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव है, तो वो आपके लिए बेस्ट रहेगा। कैमरा भी अच्छा है, डिस्प्ले भी अच्छी है एंड वो डुअल सिम तो आपको उसमें मिलता ही है, तो वो ले सकते हो। और अगर आप वेट कर सकते हो तो 45 में तो नहीं लॉन्च होगा, लेकिन Samsung S twenty one F E five G भी बहुत जल्द लॉन्च हो सकता है एक बेटर प्रोसेसर के साथ, और उसमें कैमरा भी हम एक्सपेक्ट करें कि फ्लैगशिप फ़ोन है तो अच्छा ही होगा।
हम्म
तो वो 45 से आपको बढ़ाना पड़ेगा बजट, 50 से थोड़ा 52 के अराउंड होगा, आ, तो उसका आप वेट कर सकते हो।
बाकी Asus 8Z भी शायद इसी रेंज में आएगा तो।
Asus 8Z भी लॉन्च हो सकता है, तो आप Asus 8Z का भी वेट कर सकते हो थोड़ा सा।
हम्म
अदरवाइज अगर आपको अभी परचेस करना हो तो S twenty F E five G एक नो डाउट काफ़ी सेफ ऑप्शन है, आप उसे भी देख सकते हो।
बट अगर वो चालीस हज़ार में मिले तभी।
आर्यन पूछ रहे हैं कि पोको एम टू प्रो सितंबर 2021 में लेना चाहिए या नहीं?
पोको एम टू प्रो में ना यार पहले जो वो जो प्रॉब्लम नहीं थी कि बैटरी जल्दी ड्रेन हो रही थी एंड फ़ोन थोड़ा लैग कर रहा था, तो वो अब मैंने उसके ऊपर वीडियो पूरी बनाई थी।
हम्म।
पोको इंडिया को आपने सबने काफ़ी ट्वीट भी करा था, तो अब अपडेट्स देने के बाद फाइनली वो फ़ोन काफ़ी इंप्रूव हो चुका है, बैटरी बैकअप भी सही हो गया है, फास्ट चार्जिंग भी सही से वर्क कर रही है। तो वो फ़ोन डिसेंट है स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी के साथ, आ, लेकिन एमोलेड डिस्प्ले नहीं मिलती। अगर थोड़ा सा बजट बढ़ा लोगे, लाइक बारह तेरह हज़ार रुपये का पोको एम टू प्रो है और Redmi Note 10s पंद्रह हज़ार रुपये का है, और उसमें आपको रैम भी छः जी बी मिल जाएगी, तो Redmi Note ten S overall एक बेटर ऑप्शन रहेगा।
हम्म। हम्म। तो बस यही कुछ सवाल थे आप लोगों के जो मुझे थोड़े सिमिलर लगे, तो मैंने उन उनको पिक करा है जो सबसे हाईली आस्क्ड क्वेश्चंस थे।
ओके, तो मतलब काफ़ी क्वेश्चंस रिपीट भी हो रहे थे, तो जो ठीक लगे वो हमने पिक करके पूरी कोशिश करी कि अच्छे से जवाब दे पाए।
हम्म।
फिर अभी भी कोई क्वेश्चन रह गया हो तो Instagram पे आप पूछ सकते हो या नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हो। मैं ट्राई करूंगा, मतलब हम दोनों ट्राई करेंगे कि कमेंट्स में आपको रिप्लाई करने की कोशिश करें, और ऐसा क्यू एन ए वीडियो पंद्रह दिनों बाद एक और अपलोड भी कर देंगे।
हम्म।
और ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और बहुत सारे फ़ोन्स लॉन्च होने वाले हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दो। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, till then you guys have a great day.